देश में अंग्रेजों का शासनकाल रहा, अंग्रेजों का कब्जा रहा इस देश के ऊपर, तो उस वक्त जब देश पर अंग्रेजों की हुकूमत थी तो देखा गया ये कि लोग जो हैं वो गरीब थे लेकिन अंग्रेज अमीर थे। बदलाव हुआ उसमें आज के दिन में और कल के दिन में।
बदलाव तो हुआ है, इसमें कोई दो राय नहीं, मगर अंग्रेज़ों की जगह पर जो है चंद जो है व्यापारी हैं वो अमीर हो गए हैं, अब वो देश चला रहे हैं।
देश के संवैधानिक पद पर हैं प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने अपील की है, तिरंगा यात्रा निकालिए, हर घर पे डंडा, डंडे में लगा तिरंगा फहराइए। क्या आप इस बात की अपील अपने समर्थकों को, अपने कार्यकर्ताओं को करेंगे?
जो हम काम पहले से करते चले आ रहे हैं उसके लिए अपील क्या करना है?
आर एस एस ने पहली बार सोशल मीडिया पर डी पी चेंज की है और उस डी पी का रूप जो है वो भारतीय ध्वज है, यानी तिरंगा है। आज़ादी का पचहत्तरवां साल दिवस जो है वो अमृत महोत्सव के शक्ल में मनाई जा रही है, लेकिन देश के अंदर बेरोजगारी पर कोई चर्चा नहीं है। अमृत महोत्सव मनाना चाहिए, ये हम भी कहते हैं, लेकिन देश में युवा जो हैं वो बेरोजगार हैं, वो रोजगार के लिए दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, उस पर कोई चर्चा नहीं हो रही है। इन सभी मुद्दों पर बात करने के लिए हमारे साथ जो मौजूद हैं वो Nagrik Ekta Party के प्रदेश अध्यक्ष Shaikh Tahir Siddique जी हैं। सिद्दीकी जी, ये अमृत महोत्सव के बारे में क्या कहना चाहेंगे? सबसे पहले तो आप ही के बारे में, आप अमृत महोत्सव के बारे में क्या सोचते हैं ये बताइए।
देखिए, देश हमारा जब आज़ाद हुआ, जब से हम अमृत महोत्सव मना रहे हैं, हर पंद्रह अगस्त पे, छब्बीस जनवरी पे हम तिरंगा लहराते हैं। लेकिन प्रधानमंत्री जी का आह्वान है हर घर तिरंगा। अरे दिलों में तिरंगा है, घर की तो बात छोड़िए। तो जो ये अमृत महोत्सव के बहाने मोदी जी अपने एक मिशन को देश के अंदर देना चाहते हैं, वो मिशन ये है कि देखते हैं कि मेरे कहने पर क्या है, मैसेज किया जा रहा है। जैसे उन्होंने ताली और थाली बजवाई थी, फिर गोगो कोरोना कराया, लेकिन उसका नतीजा क्या था? नतीजा जीरो था, कोरोना नहीं भागा। देश के अंदर अमृत महोत्सव बहुत ज़रूरी है, इम्पॉर्टेंट है, देशभक्ति बहुत ज़रूरी है, देश के लिए मोहब्बत बहुत ज़रूरी है। लेकिन अगर गरीब भूखा है, युवा बेरोजगार है, सही से इलाज नहीं है, रोडें जो है, रोडों पर इतने बड़े बड़े गड्ढे हैं कि अगर कोई गर्भ से महिला हो वो सही से हॉस्पिटल ना पहुंच पाए, तो हर घर तिरंगा लहरा करके, ऐसा मिशन दे करके मेरा ये मानना है कि रोज़गार अगर आप दे देते, युवाओं को जो है अच्छी शिक्षा दे देते, सड़कें अच्छी दे देते, अच्छा स्वास्थ्य दे देते, उसके बाद अगर ये जश्न मनाते तो इस जश्न को जो है पूरा देश दुगने तौर पे मनाता। और रही बात तिरंगे की, तो तिरंगा दिल में भी है, तिरंगा जो है मन में भी है, तिरंगा आँखों में भी है। ये तिरंगा तो हमारी आन बान शान है, ये किसी के कहने पर जो है हम नहीं लहराते, ये तो हम हर वक्त अपने दिलों में लहराते हैं, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। और ये तिरंगा हमें बताता भी है, केसरिया और सफ़ेद और हरा, ये जो मिल करके तिरंगा बना, और जो बाद बीच में जो नीला चक्र है, ये सबको थामे हुए है। यही तो कहता है कि देश की एकता, अखंडता, समरसता और भाईचारे को बनाने के साथ साथ इस देश के अंदर समृद्धि लाओ, तरक्की लाओ। कहाँ तरक्की है?
अच्छा, अमृत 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 महोत्सव मनाया जा रहा, अच्छी बात है, ये मैं कहता हूँ ठीक है, मनाना चाहिए।
तरक्की कहाँ है?
लेकिन जब ये देश में अंग्रेज़ों का शासनकाल रहा, अंग्रेज़ों का कब्जा रहा इस देश के ऊपर, तो उस वक्त जब देश पर अंग्रेज़ों की हुकूमत थी तो देखा गया ये कि लोग जो हैं वो गरीब थे लेकिन अंग्रेज अमीर थे। आपको लगता है आज भी वही दिन है, कुछ बदलाव हुआ उसमें आज के दिन में और कल के दिन में?
बदलाव तो हुआ है, इसमें कोई दो राय नहीं, मगर अंग्रेज़ों की जगह पर जो है चंद जो है व्यापारी हैं वो अमीर हो गए हैं, अब वो देश चला रहे हैं। दो हज़ार चौदह से पहले किसान आत्महत्या कम करता था, हिंदू मुसलमान सिख ईसाई जातिवाद के झगड़े नहीं थे, धर्मवाद के झगड़े नहीं थे, दलितों के साथ बदतर व्यवहार नहीं हो रहा था। अगर कोई दलित घोड़ी पर चढ़ जाता था, अगर मूछों पर ताव दे देता था तो कोई परेशानी नहीं होती थी। लेकिन आज यह हाल है कि अगर मूछों पर ताव दलित दे देता है, घोड़ी पर चढ़ जाता है तो उसकी हत्या हो जाती है। और जब उसकी हत्या हो जाती है फिर हत्यारों को इनाम दिया जाता है, वो जेल से छूट के आते हैं उनको और माला डाली जाती है। ये बदलाव हुआ है। और चंद व्यापारी, चंद गुजराती, अडानी, अंबानी, मेहुल चौकसी, ललित मोदी जैसे लोग को के हाथों में जब देश कर दिया गया तो आप ये बताइए, चौदह के बाद से आप बताइए बेरोजगारी कितनी बढ़ चुकी है। हाल इतना है कि किसी के पास रोजगार नहीं बचा है। इस वक्त समय ऐसा आ गया है कि लोग सिर्फ खा रहे हैं, मजबूर हैं, कह नहीं पा रहे हैं किसी से, रोडों पे लड़ नहीं पा रहे हैं, वो मजबूर हैं। वो ये जानते हैं कि अगर हम रोज रोड पे आवाज़ उठाएंगे तो मेरे इस रोड पे आवाज़ उठाने के ख़िलाफ़ मुकदमे दर्ज किए जाएंगे, जेल की सलाखों के पीछे भेजा जाएगा। तो हालात ये हैं कि आपसे कहा जा रहा है कि आप दर्द में भी हो, लेकिन खुशी दिखाओ और खुश रहो और मुस्कराओ। अगर मुस्कराओगे नहीं, हाँ नहीं, आ, मुस्कराने के आत्मनिर्भर बनिए।
आत्मनिर्भर बनिए।
आपको खाने के लिए जो है अच्छा राशन आपके पास नहीं है, आपके पास रोजगार नहीं है, अच्छा स्वास्थ्य नहीं है, लेकिन फिर भी फिर भी आप मुस्कुराइए और बताइए कि मैं भारत में रह करके खुश हूँ।
अरे तो आप झंडा खरीदीजिए, झंडा नहीं तो आप झंडा खरीदेंगे। ताहिर साहब, अगर झंडा आप खरीदेंगे तो राशन गरीबों को मिलेगा, झंडा खरीदिए।
नहीं तो आप जेल जाओ। नहीं तो झंडा तो क्या, ये बताइए, क्या झंडा जो है इसी पंद्रह अगस्त पे खरीदा जा रहा है? इससे पहले कभी पंद्रह अगस्त पे नहीं खरीदा गया, इससे पहले कभी तिरंगा यात्राएं नहीं निकली, इससे पहले क्या स्कूलों में बच्चे रैलियां नहीं करते थे छब्बीस जनवरी पंद्रह अगस्त वगैरह पे, आज़ादी नहीं मनाते थे? अरे पंद्रह अगस्त को मेरा देश आज़ाद हुआ, वो एक अलग इशू है। हम तो हर वक्त अपनी आज़ादी मनाते हैं, हम हर वक्त अपने देश के लिए खुश हैं, और कभी भी अगर इस देश के लिए, उस तिरंगे के लिए अपनी जानों की आहुति देनी पड़ी तो मैं वादे के साथ कहता हूं, सबसे पहले Nagrik Ekta Party का सिपाही, और ख़ास करके जो आज हमें, हमारी कौम को, मुसलमानों को जो दोहरी मानसिकता के साथ देखा जाता है, तो एक बार बॉर्डर पर भेज के दिखाइए, तो इंशाअल्लाह मैं दावे के साथ कहता हूं कि कोई भी देश अगर, कोई भी विदेशी आए, ताकतें अगर हमारे देश की तरफ आंखें उठाएंगी, वो चाहे चीन हो चाहे पाकिस्तान, उनको ईंट से ईंट का जवाब पत्थर से तो देने की बात छोड़िए, उनको अपने हाथों से कुचल देंगे और कच्चा चबाने का भी हम दम रखते हैं।
अच्छा, एक बात बताइए ताहिर सिद्दीकी जी, देश के संवैधानिक पद पर हैं प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने अपील की है तिरंगा यात्रा निकालिए, हर घर पे डंडा, डंडे में लगा तिरंगा फहराइए। क्या आप इस बात की अपील अपने समर्थकों को, अपने कार्यकर्ताओं को करेंगे?
जो हम काम पहले से करते चले आ रहे हैं उसके लिए अपील क्या करना है, ऑलरेडी हम करते चले आ रहे हैं। आप हमारे यहाँ ऑफिस पे, हमारे घर में हमेशा तिरंगा लगा देखते हैं, हमेशा झंडा फहराया गया। हम अपील उसके लिए करेंगे जो काम नहीं हो रहा होगा, जो काम हो ही रहा है, ऑलरेडी हम करते चले आ रहे हैं।
इस संवैधानिक पत्र पर, पद पर हैं देश के प्रधानमंत्री, उन्होंने अगर कोई बात कही तो अच्छी बात है, इस पर तो आपको इस्तकबाल करना चाहिए।
मैं तो मैं तो शुरू में कह चुका, अमृत महोत्सव होना चाहिए, हर घर तिरंगा होना चाहिए, लेकिन दिलों में तिरंगा है यहाँ तो। घर की तो बात छोड़िए, घर तो एक बिल्डिंग है, दिल तो जिस्म है ना, इस जिस्म के अंदर तिरंगा है।
नहीं, कुछ लोग तो कहते हैं मुसलमानों के दिल में जो है वो सिर्फ पाकिस्तान है, पाकिस्तान का झंडा है, बस और कुछ है नहीं।
वो चंद लोग देश के हितैषी नहीं हैं, वो सिर्फ पाकिस्तान का नाम लेकर के अपनी राजनीतिक रोटी सेक रहे हैं। पाकिस्तान से हमें क्या लेना देना?
डी पी बदल दिया गया है, आपको शायद मालूम होगा।
नहीं, पाकिस्तान, एक मिनट, पाकिस्तान से हमें क्या लेना देना?
हम क्यों पाकिस्तान का नाम लें? पाकिस्तान का नाम लेकर के भी हम पाकिस्तान को बिला वजह तरजीह दे रहे हैं। हम क्यों तरजीह दें ऐसे देश को जिस देश से मुझे लेना देना नहीं, जिस देश से मेरा वास्ता नहीं, और जिस देश में मुझे जाना नहीं, उस उस देश के वासियों से मुझे मोहब्बत नहीं। अरे मैं हुब्बुल वतनी हूँ। मेरे प्रॉफिट मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जिस देश में रहो उस वतन से वफादारी करो, वफादार बनो। तो हम प्रॉफिट के मानने वाले हैं, तो अपने वतन से वफादार करते हैं, हम पाकिस्तान की बात की नहीं करते। और जो लोग बात करते हैं ना, तो इसका मतलब है उनको मोहब्बत है, उनको कोई टीस है, वो बार बार पाकिस्तान का ही नाम क्यों लेते हैं? हम नहीं लेते।
बिरयानी खाने।
बिरयानी खाने जाते हैं, प्रधानमंत्री जी की माँ को शॉल देने जाते हैं, शॉल लाते हैं।
अच्छा, एक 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 बात है, आप शायद ताहिर सिद्दीकी जी आपको मालूम चला होगा कि आर एस एस ने पहली बार सोशल मीडिया पर डी पी चेंज की है और उस डी पी का रूप जो है वो भारतीय तिरंगा है। इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? ये तो खुशी की बात है, गर्व की बात है ना?
ये गर्व की बात उनके लिए होगी, हमारे लिए गर्व की बात थोड़ी ना है। हम तो हमेशा लगाते चले आए हैं और हम लोग झंडा लगाते चले आए हैं, आज़ादी का अमृत महोत्सव हमेशा मनाते चले आए हैं। तो उनके लिए गर्व की बात है, उन्होंने बदला है, वो लगाते नहीं थे और उन्होंने प्रधानमंत्री जी की बात मानी है। और हम तो जब से देश आज़ाद हुआ जब से बात मानते चले आ रहे हैं, बात मानते नहीं चले आ रहे हैं। अरे भाई देश से मोहब्बत है, हम आज थोड़ी ना झंडा और डंडा को लेकर के परेशान हैं, हम कर रहे हैं हमेशा ज़िंदगी भर करते।
नहीं, खुशी की बात तो यही है कि जिस आर एस एस के कार्यालय में कभी झंडा नहीं लहराया गया, जिस आर एस एस के पैनल पे आ, सोशल
मैंने तो आपको बताया ना, मैं क्या कहूँ, जिन लोगों ने बदला है ये उनके लिए खुशी की बात है, हमारे लिए खुशी की कोई बात नहीं है। क्यों? क्योंकि हम तो ऑलरेडी दिल में तिरंगा रखते हैं, घर में तिरंगा रखते हैं और हमेशा मनाते चले आए हैं। अब इन्होंने आज जो ये डी पी बदली है तो आखिर क्या मजबूरी रही है, क्या बात है? इन्होंने प्रधानमंत्री जी की बात मानी है, लेकिन ये डी पी बदली है। अब ये दिल उन, अब अब ये बात मोहन भागवत जी से आप पूछेंगे, ये दिल से बदली गई है या दिमाग से बदली गई है? ये दिमाग का कोई मामला है या दिल का मामला है? अब भाई हम कोई नुजूमी और या दिलों का हाल जानने वाले हैं तो आदमी है नहीं कि भागवत जी की दिल की बात समझ जाएं। लेकिन वाकई में डी पी बदलना ये भी एक बहुत बड़ा काम है और ये काम अगर मोहन भागवत जी ने दो हज़ार चौदह के पहले किया होता तो ये बात साबित हो जाती कि वाकई में वो आज़ादी से और इस तिरंगे से ज़्यादा मोहब्बत करते थे। आखिर इस वक्त इतने दिनों बाद ये जो करना पड़ा, इसमें कहीं ना कहीं क्वेश्चन मार्क उठता है। बस
कुछ लोग तो सोशल मीडिया पर यह कह रहे हैं कि कांग्रेस की देन है, यानी राहुल गांधी से डर गई भारतीय जनता पार्टी और आर एस एस, इसीलिए डी पी तक चेंज करने पे मजबूर हो गए।
व्हाट्सअप यूनिवर्सिटी पे हम नहीं जाते, लेकिन राहुल गांधी वो लीडर हैं जो निडर होकर बात करते हैं, जो तिरंगे की बात करते हैं, जो बेरोजगारी पे बात करते हैं, जो ये बात भी कहते हैं कि मैं सत्ता में बैठे के लोगों से नहीं डरता, मैं देश की एकता अखंडता समरसता के लिए लड़ता रहूंगा।
आर एस एस से भी नहीं डरते ये कहते।
नहीं, आर एस एस से भी नहीं डरते और उन्होंने कहा प्रधानमंत्री जी से भी नहीं डरते। मैं मैं इस देश की एकता से मोहब्बत करता हूं और इस देश को बचाने के लिए हमारे परिवार के लोगों ने जो है आहुतियां दी हैं, तो हम विचारधारा है, उस विचारधारा के लिए हम लड़ रहे हैं। तो वह व्यक्ति वाकई में स्ट्रांग है और इतनी बार परेशान करने के बावजूद सोनिया जी और राहुल जी को जो इतनी स्ट्रांगनेस के साथ खड़ा हो, तो ये डी पी बदलना उस ताकत का नतीजा भी हो सकता है। इसमें
तो ये तो ये तो आप लोगों के लिए खुशी की बात होगी, गर्व की बात होगी।
देखिए, जो काम कोई नहीं करता था और कभी नहीं करता था, और और पंद्रह अगस्त वाले दिन जो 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 है अपने कार्यालय पर, आर एस एस के कार्यालय पर भगवा लहराता था, वो व्यक्ति अगर डी पी बदल रहा है, चाहे वो किसी के दबाव में बदल रहा हो या किसी के कहने पे बदल रहा हो, तो कम से कम देर आए दुरुस्त आए, आए तो चाहे जैसे भी आए,
इस्तेकबाल करते हैं आप?
बिल्कुल इस्तकबाल। तिरंगे को कोई भी लगाए, मेरा दुश्मन भी हो, अगर तिरंगे को इज्जत दे रहा है, लगा रहा है, तो उस वक्त उस चीज़ को तो हमें इस्तेमाल तो करनी।
नहीं, आपका नाम ताहिर सिद्दीकी है, आपका नाम ताहिर सिद्दीकी है। मोहन भागवत ने डी पी चेंज कर दी, आप कह रहे हैं उनको सीने से लगाने के लिए तैयार हो गए।
हम सीने से मोहन भागवत को नहीं लगा रहे, डी पी को लगा रहे हैं। यहीं पर आप बात को समझिए, मोहन भागवत जी की ना विचारधारा से हम सहमत, ना मोहन भागवत को हम सीने से लगा रहे हैं, लेकिन जिस मजबूरी में ये इन्होंने डी पी लगाई है, तो मैं उस डी पी से मोहब्बत करता हूं, not R S S. जो उस डी पी के नीचे लिखा होगा आर एस एस, हम उससे मोहब्बत नहीं करते।
हाँ,
हम जो वो डी पी लगी हुई है तिरंगा और जिसमें चक्र है, उससे मोहब्बत करते हैं। तो वो चीज़ जो लगी है उसका इस्तकबाल है, जो उसके नीचे आर एस एस लिखा है उसका कोई नो कमेंट, उस पर हमारा कोई मतलब ही नहीं, ना उनकी विचारधारा से मतलब, ना उनसे मतलब। अब आप मेरी बात को पूरी तरीके से समझ गए होंगे कि तिरंगा मेरा दुश्मन भी अगर लगाएगा, उस तिरंगे का सम्मान के तहत हम उस तिरंगे से मोहब्बत करते हैं। आपके मोबाइल पे लगा होगा तो मैं आपके मोबाइल से उस वक्त तिरंगे पे है तो मैं उसका अपमान नहीं कर सकता, वो सम्मान की बात है।
तो मोहन भागवत और आर एस एस का आप सम्मान करेंगे आप?
फिर वही बात आ गई, मैंने कहा डी पी की बात कर रहा हूं, आर एस एस जो नीचे लिखा उसका कोई सम्मान नहीं है।
अच्छा, डी पी का आप सम्मान कर रहे हैं और
डी पी कोई भी लगा दे, डी पी बिल्कुल मेरे देश का तिरंगा है।
दुश्मन भी होगा।
अगर किसी ने, हम कहते किसी के कहने पर या मोहब्बत में या डर कर या मिशन कोई दिमाग में चल रहा हो, कोई घूम रहा हो, लेकिन कम से कम इतना तो हुआ आज़ादी के बाद आपने अपने आप को किसी वजह से भी अगर बदला तो आपने डी पी लगाई, हम एक पल के लिए भी इस तिरंगे का अगर आपने सम्मान किया तो उस डी पी का सम्मान मैं करता हूँ, डी पी का सम्मान करता हूँ।
तो ताहिर सिद्दीकी जी यात्रा निकालेंगे तिरंगा यात्रा निकालेंगे?
हम हर साल निकालते हैं। फिर वही बात आपकी आ गई पलट के, तिरंगा यात्रा निकालेंगे, इसका मतलब हम निकालते नहीं थे। अरे भाई, हम हर साल निकाल रहे थे, इस साल भी निकालेंगे। हम किसी के कहने पे नहीं निकालते। हम इस देश से मोहब्बत करते हैं और ये वतन हमारा है, ये तिरंगा हमारा है। इस तिरंगे की आन बान शान के लिए तिरंगा यात्रा मरते दम तक निकालते रहेंगे। और मेरी तो ख्वाहिश है कि जब कभी भी अगर इस देश के लिए मरना हो तो इस तिरंगे का साथ लिपट करके कफन में हम दफन भी हो जाएं। ये हमारा तिरंगा की मोहब्बत है। तो निकालेंगे का मतलब है कि नहीं निकालते थे, हम निकालते थे, निकालते हैं और निकालते रहेंगे, और ये आज निकाल रहे हैं। यह है बदलाव।
तो हमारे साथ ताहिर सिद्दीकी जी मौजूद थे, Nagrik Ekta Party के प्रदेश अध्यक्ष हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि आप काफ़ी अच्छे वक्ता भी हैं। आपने सुना कि किस तरीके से अपनी बात को रख रहे थे और तिरंगा यात्रा पर मैंने हर वो सवाल पूछने की कोशिश की जो आजकल चल रहा है। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपना राय दीजिए। जुड़े रहे हमारे साथ, देखते रहें चौबीस तक न्यूज़।